में प्यारे बच्चु, मैं कुछ question जो पहले के medical exams में आये हुए हैं, उनको मैं आपके साथ discuss करना चाहता हूँ और जो question होंगे वो एक या दो ही होंगे और उनके concept को समझने के बाद आप कई question solve कर सकते हैं तो अज हम पहला question discuss करते हैं, जो question है, which one of the following has haplonic life cycle अब सबसे पहले question में यह समझना पड़ेगा haploid क्या होता है, जो haploid होता है, उसे हम represent करते है N, और जो N होता है, वो होता है single set of chromosome, अगर आपने कोई plant देखा है, जिसमें root, leaf, कुछ भी नहीं दिखाई दे रही, एक simple structure दिखाई दे रहा है, उसे हम कहते है gametophyte, और gametophyte को हम डिप्रेजर करते है N से, और N माने होता है haploid, अब पहना option है funeria, अगर आप funeria का example लें, तो funeria जो show करेगा haplodeplonte, जाने कि funeria के अदर haploid structure and diploid दोनों ही दिखाई रहते है, diploid का मतलब होता है 2N, 2N का मतलब होता है double set, यानि 2 set of the chromosome, for example, अगर हम plant करता देके, जिसमें root, leaves अगर है develop है, वो हमेशा शो करेगा 2N, और अगर जाइगोड देके, तो that is also shown by the 2N, अब यानि कि पहला option जो था funeria, जिसमें था haplodeplonte, वो गलत हो, दूसरा है polytrichum, जो polytrichum है वो show करता है diplontic life cycle, यानि कि पूरा ही life cycle में 2N represent हो रहा है, तो यानि कि दूसरा option है वो भी गलत हो और तीसरा option है ustilago, या ustilago हो है, वो पूरा का पूरा show करता है haplontic, यानि कि यो तीसरा option है वो पूरा का पूरा show कर रहा है haplontic life cycle, और haplontic life cycle अगर ustilago show कर रहा है तो यही है तीसरा answer है ustilago, और जो चौथा option है that is wheat, तो wheat है वो show करता है diplontic life cycle, तो इसका मतलब इन 4 option में C option ustilago ठीक हुआ, और बाके 3 option गलाद हुए, अगर आपको haplontic और diplontic का difference पता है तो इस base के आप कई questions solve कर सकते हैं और इन questions को solve करके आप आने वाले time का इंदर कई और questions जो आएंगे उने भी solve कर पाएंगे, अगर आपको मेरी video अच्छी लगी है तो इसको जरूर subscribe करें और comment section में इसको कैसे improve कर सकते हैं, वो भी अपने suggestion जरूर दी है